दोस्तों बिग बोस ने हमेज शोग के स्टार्ट से ही एंटर्टिन करना शुरू कर दिया है फिर चाहे वो निकी तमोली जैसे कंटेस्वन को लेकर हो या फिर सिद्धा शुकला और गोहर खान के जगडे को लेकर हो लेकिन अब जब Big Boss में नए नए टास्क मिलने लगे है उससे लोगों का ये मानना है कि ये काफी चीप और वलगर है जिससे की लोगों की तिंकिंग में अब डिफ्रेंस दिखने लगा है नमस्कार मैं हूँ आपके साथ वैशाली सैनी और स्वागत है आपका हमारे चैनल में देखी बात करें Big Boss के टास्क की तो एक ट्रोमो वीडियो में हमने ये देखा तक कि Big Boss ने घर की लड़कियों को एक टास्क दिया था जिसमें की घर की लड़कियों को सिद्दाश शुकला को अपनी अदाव से रिजहाना था और उसी में सिद्दाश शुकला के साथ ETV पे लड़कियों ने रेंडांस भी किया लेकिन अब उसमें कुछ लोगों का मानना ये है कि ये सीन काफी वलगर और चीप है और दूसरी बात करें एक वर्ग की तो उनका ये कहना है कि इसमें चीप और वलगर जैसा कुछ नहीं है और ये सिर्फ हमें इंटरेटेंड करने का एक जरिया है और इतना ही नहीं ट्रोलर तो इसको लेके काफी ट्रोल भी कर रहे है Hashtag Boycourt BB14 के नाम से ये चीज सामने आ रही है कि कुछ लोग ये चाहते है कि Big Boss को बैन कर देना चाहिए क्योंकि ये वलगर चीजे और चीप चीजे दिखाना ठीक नहीं है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आप किस की तरफ है क्या आपको ये सही लगता है कि ये चीजे रियल में वलगर और चीप है या आपको ये लगता है कि ये सिफ एंटरेटेन का एक जरिया है तो आप शो को देखना बिलकुल ना भूले और ऐसे ही न्यू अपडेट्स के लिए आप बने रहे हमारे चैनल के साथ